Hey guys, welcome back to Zerosix Studypoint. और आज की video में हम बात करने वाले हैं आपके SSC JE की 2015 से लेके 2020 तक की VACANCY DETAILS k bare mein. Specially mechanical और इलेक्ट्रिकल वाले इलेक्ट्रिकल वाले स्टूडेंट्स को शौक लगने वाला है is video को देखने के बाद। और इसका मैं disclaimer दे देता हूं कि मैं यहां पर सिर्फ आपको एक डिटेल्स प्रोवाइड करा रहा हूं, जो बात आपको पता नहीं है। और is video में मैं जितना भी डेटा दिखाऊंगा वो सभी का सभी 100% सच है और वो सभी एसएससी ने खुद प्रोवाइड कराया हुआ है, और जो प्रोवाइड नहीं कराया हुआ है वो मैंने इसमें नहीं दिखाया क्योंकि वो एग्जिस्ट ही नहीं करता। ये video काफी ज्यादा शॉकिंग होने वाली है आप सभी के लिए और थोड़ी सी डिमोटिवेटिंग हो सकती है। तो अगर आपको लगता है कि आप थोड़े से आपके जो थॉट्स हैं किसी चीज को देखने के बाद चेंज हो जाते हैं या फिर आप डिमोटिवेट हो जाते हो किसी चीज को देखकर, तो is video को बिल्कुल भी मत देखना और is video को यहीं से छोड़कर आप जा सकते हो। बट अगर आप एसएससी की जानकारी को जानना चाहते हो और video को कंटिन्यू करना चाहते हो तो उसके रिस्पॉन्सिबल आप खुद होगे। चाहे आपकी थोड़ी सी डिमोटिवेट आप हो जाओ तो उसके रिस्पॉन्सिबल आप खुद होगे, मैं उसका कोई रिस्पॉन्सिबल नहीं होऊंगा। मैं ये जो video बना रहा हूँ ये स्टूडेंट्स के डिमांड पर बना रहा हूँ क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स डेली कमेंट करके मुझसे पूछ रहे हैं कि सर पास्ट 5 इयर्स की VACANCY DETAILS की video बना दीजिए जिसके बारे में आपने एक बार बात करी थी, ठीक है। तो उसी के बारे में मैं आपकी video बनाने वाला हूँ। is video में मैं आपको जितना भी डेटा दिखाऊंगा वो ऑलरेडी अवेलेबल है इंटरनेट पर, आप जाकर उसको खुद सर्च कर सकते हो। आपको सिंपल सर्च करना होगा SSC JE past 5 years VACANCY DETAILS, ठीक है। तो हम इसमें बात करेंगे कि हम आपके पिछले 5 साल में, ये disclaimer हो गया है, अगर आपको लगता है कि आप डिमोटिवेट हो जाओगे तो आप अभी भी जा सकते हो is video को छोड़कर, ठीक है। अब हम video को शुरू करते हैं। हम is video में बात करेंगे सिविल, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल की VACANCY DETAILS के बारे में। तो चलिए 2015 में चलते हैं और वहां से शुरू करते हैं। ये जो आप वैकेंसी टेबल देख रहे हो ये एक ऑफिशियल वेबसाइट से उठाया गया है, ठीक है। ये 2016 इंफॉर्मेशन आप देख सकते हो, स्क्रीनशॉट है ये। 2015, 16, 17 ये आपकी एग्जैक्ट VACANCY DETAILS है 17 तक की, और अभी मैं 18, 19, 20 की भी दिखाऊंगा आपको। तो आपको VACANCY DETAILS जाननी है तो देख लेना। सिविल की 2015 में सिविल की जो वैकेंसीज थी वो आई थी आपकी 1283, मैकेनिकल की थी 120। 2015 की बात हो रही है, इलेक्ट्रिकल की थी 38, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल की मिक्स थी 176, ठीक है। तो और यहाँ पे क्वांटिटेटिव सर्वेइंग एंड कॉन्ट्रैक्ट की थी ही नहीं, तो हम इसको स्किप कर देते हैं। हम इसको हर एक में स्किप करके चलेंगे क्योंकि ये ना के बराबर ही होती है, ठीक है। और बाकी मैकेनिकल की भी ना के बराबर ही है। तो सिविल की आपने देख ली, यहाँ पे 1283 थी। 2016 पे आते हैं तो ये वैकेंसी हो गई आपकी 951, मैकेनिकल की हो गई 25, इलेक्ट्रिकल की हो गई 228, मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल की मिक्स हो गई 178, ठीक है। अब आ जाते हैं हम 2017 पे।
सिविल के लिए थी 256, मैकेनिकल के लिए थी 4, इलेक्ट्रिकल के लिए थी 5, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल के लिए थी 76। अब बात ये आती है कि ये इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल का मिक्स का क्या सीन है। इसका कोई डेटा कभी रिलीज करा नहीं जाता कि किसको क्या मिली, क्यों मिली और इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल मिक्स क्यों है, वाई। आपने कभी देखा है किसी डिपार्टमेंट में कि इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल की एक साथ हो रही है SSC JE को छोड़कर? चलो हम इसको भी एक बा-, एक, एक चीज के लिए छोड़ देते हैं। आप देख सकते हो कि यहाँ पे कितनी कम वैकेंसीज हैं। चलो कम है तो उसका भी कोई सीन नहीं है, बट दिक्कत की बात सिर्फ ये है कि एसएससी कभी भी जेई वाली वैकेंसीज की डिटेल नोटिफिकेशन के साथ नहीं निकालता। आपका अभी भी 2020 का नोटिफिकेशन आया हुआ है, आपने देखा होगा कि उसमें लिखा होगा कि will be released soon. Will be released soon पता है कब आता है? जब आपका टायर 1 कंप्लीट हो जाता है। टायर 1 का एग्जाम देने के बाद जब आप पेपर दे दोगे उसके बाद वो VACANCY DETAILS रिलीज करते हैं। आप सभी को पता है कि आपका जो 2019 वाला एग्जाम था वो मार्च में होना था और मार्च में एग्जाम होने के तुरंत बाद वो VACANCY DETAILS रिलीज कर देते। मतलब कि उनको पता था कि कितनी सीटें हैं, बट उनको ये बात बतानी नहीं है। क्यों नहीं बतानी, उसका रीजन आप सभी जानते हो, क्योंकि अगर वो VACANCY DETAILS बता देंगे तो स्टूडेंट्स फॉर्म कम फिल करेंगे। इस चीज को यहाँ पे याद रखना, 2017 में 4 वैकेंसीज थी, आप मैकेनिकल पे थोड़ा सा फोकस कर लेना, ठीक है। ओके, इसको थोड़ा सा रफ कर देते हैं, हाँ ठीक है, इसको देखते रहना। इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल, सिविल वालों के लिए इतनी प्रॉब्लम नहीं है मैम, इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल वाले स्टूडेंट्स इसको थोड़ा लास्ट तक देखना वीडियो को जरूर। यहाँ पे आपकी बात हो गई इतनी वैकेंसीज। अभी मैं आपको एडिशन दिखाऊंगा पास्ट 5 इयर्स का, आप शॉक हो जाओगे। अब बात आ जाती है आपकी 2018। 2018 में आपकी मैकेनिकल की आई थी 29, इलेक्ट्रिकल की आई थी 206 और इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल की 43। हम एक काम करेंगे, हम प्योर मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल की बात करते हैं और देखते हैं कितनी बैठती है, ठीक है। तो मैकेनिकल की देख लेते हैं, यहाँ पे आपकी 29, उन, उन, 19 का डेटा इन्होंने अभी तक नहीं दिया है, 20 का डेटा तो अभी नोटिफिकेशन ही आया है और ये आपको 2021 के लास्ट तक बताएंगे जब आपका एग्जाम हो जाएगा। कौन सा? टायर 1, ठीक है। 19 का अभी तक कुछ भी नहीं दिया इन्होंने, तो नो डेटा अवेलेबल फॉर 19 और 20। तो आप देखना अभी 250 वैकेंसी भी पूरी नहीं बैठने वाली मैकेनिकल की, सिर्फ मैकेनिकल की 29, ठीक है, 2018 में 29 प्लस 4 31, 120, 120 और 29, 149, 149, uh, 149 प्लस 1, 149 प्लस 29, 178, 178 और 68, हम्म, 149 आपकी वैकेंसीज थी और 29।
178, 2015, 16, 17, 18। पता है हर साल कितने इंजीनियर प्रोड्यूस होते हैं? हर साल आपके ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट, ठीक है, हर साल कम से कम 8 लाख इंजीनियर प्रोड्यूस होते हैं इंडिया में। और सबसे ज्यादा जो सीटें होती हैं वो मैकेनिकल की होती हैं और सिविल की होती हैं, ठीक है, और इलेक्ट्रिकल की होती हैं, क्योंकि ये बहुत कॉमन ब्रांचेस हैं। आप सिविल का भी देखोगे तो इसके भी कोई 500 वैकेंसीज पूरी नहीं होंगी। 38, 20, 228 और 5, तो हो गया आपका कितना 43, 43 प्लस 228, 228 प्लस 43, ठीक है। और इसमें भी देख लेते हैं, इसमें भी कौन सा इन्होंने कुछ एक्स्ट्रा ही दिया होगा, वेयर it is यहाँ पे। तो यहाँ पे इन्होंने थोड़ी ठीक दी हुई है आपकी 206, कुछ थोड़ी ठीक नहीं है, कुछ 8-9 लाख लोगों के लिए 206 वैकेंसीज, 206। तो ये अभी भी आपकी 500 के आसपास नहीं बैठेंगी सिर्फ इलेक्ट्रिकल की। सो मैं ये जो VACANCY DETAILS की वीडियो बना रहा हूँ आपको सिर्फ ये बताने के लिए बता रहा हूँ कि एसएससी पर कभी भी कंप्लीटली डिपेंड मत रहना, साथ साथ जो भी आपके एग्जाम्स आते हैं उनकी प्रिपरेशन करो। इसके बारे में कोई बात नहीं करेगा, आपको इसके बारे में कोई कोचिंग नहीं बताएगा, आप किसी से ट्यूशन ले रहे हो तो वो नहीं बताएगा, आपका कोई मेंटर नहीं बताएगा, बहुत कम इसके बारे में बात करेंगे। और जो बात कर रहा है वो एक्चुअल में आपको गाइड कर रहा होगा कि भाई सिर्फ इसको मत कर, साथ में ये भी कर। स्पेशली मैकेनिकल के अगर आप एक स्टूडेंट हो तो अदर डिपार्टमेंट्स में भी इतनी ज्यादा वैकेंसीज नहीं आती हैं, तो साइड बाय साइड आप सिर्फ और सिर्फ SSC JE की प्रिपरेशन ना करके कोई अदर एग्जाम्स की भी प्रिपरेशन करो। अगर आपको इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में जाना ही है और गवर्नमेंट जो जॉब चूज करनी ही है तो एक साथ 3-4 एग्जाम्स की करो और फोकस करो जिस स्टेट में आप रहते हो ना उस स्टेट की जो गवर्नमेंट है उसकी प्रिपरेशन ज्यादा करो, क्योंकि उसको क्लियर होने के चांसेस ज्यादा हैं, ठीक है, in comparison to SSC। Electrical और मैकेनिकल के लिए एसएससी एग्जाम देना एक गेट के एग्जाम से ज्यादा हार्ड होता है, उसमें सिलेक्शन लेना। और हाँ, 2017 की एक सीक्रेट वाली बात नहीं बताई मैंने तुमको, एक और चीज दिखाता हूँ। आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो 4 वैकेंसीज है ना, ये 4 वैकेंसीज का जो इनका यहाँ पे झोल है, आप जो भी कह लो इसको, ये 4 वैकेंसीज, ये 4 वैकेंसी के लिए डिप्लोमा वाला स्टूडेंट, जिस डिप्लोमा स्टूडेंट ने 100 रुपए देके फॉर्म फिल करा था ना, 100 रुपए ज्यादा नहीं होते बट 100 रुपए कम भी नहीं होते। अगर उस फॉर्म को, 100 रुपए के फॉर्म को 8-10 लाख लोग फिल कर रहे हैं ना, तो काफी करोड़ों में होते हैं पैसे। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स ये बोलेंगे कि एग्जाम करने के पैसे लगते हैं, भाई पैसे लगते हैं फेयर, आप VACANCY DETAILS दे दो, हमको उसमें प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अब मैं ये बताता हूँ कि इसमें इनके लिए सीट ही नहीं थी। अगर डिप्लोमा वाले स्टूडेंट के लिए वो सीट थी तो उससे मांगा था 2 इयर्स का एक्सपीरियंस, वरना वो सीट थी बीटेक वाले स्टूडेंट के लिए। आपने देखा होगा बीटेक एलिजिबल होता है या फिर डिप्लोमा प्लस 2 इयर्स, ठीक है। इस तरीके से आपकी VACANCY DETAILS दी हुई थी। तो मतलब एक स्टूडेंट ने जो डिप्लोमा, जिसने सिर्फ और सिर्फ डिप्लोमा किया था, उसकी तो ईयर खराब हो गई ना, किसी ने इस बारे में सोचा भी नहीं होगा। और जिस, जिस स्टूडेंट ने खराब करी है ना अपनी साल, उसको इस बारे में पता भी नहीं होगा, क्योंकि वो उसने कोई कोचिंग सेंटर ज्वाइन करा होगा, उस कोचिंग सेंटर ने उसको वहाँ से पढ़ा दिया होगा, उसने पढ़ लिया होगा और उसने जाकर वो एग्जाम दे दिया होगा, बट कभी उसने इस बारे में सोचा भी नहीं होगा। शायद वो इस वक्त वो video देख रहा हो और परेशान हो रहा होगा, अरे यार ये तो पता ही नहीं था मुझे। ठीक है, तो जब भी आप किसी भी चीज को करते हो तो उसके बारे में थोड़ी सी रिसर्च कर लिया करो, चार पांच एक्स्ट्रा video देख लिया करो। और हाँ, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना यार फ्यूचर के सभी अपडेट्स के लिए। ठीक है, और हाँ, कुछ इंपॉर्टेंट बात और बता देता हूँ। और आपको पता है कि 2019 का जो आपका एग्जाम था वो आपका मार्च में होना था, कुछ 27 से 30 मार्च के बीच होना था, ठीक है, या 1-2 अप्रैल तक, मार्च में, मार्च के लास्ट में और 1-2 अप्रैल तक ही आपका एग्जाम चलना था। आपका एग्जाम होते ही आपकी VACANCY DETAILS निकाल दी जाती, मतलब उनको पता था कि आपकी वैकेंसी, उनको पता है कि कितनी वैकेंसीज हैं, कितनी सीट है, किसको सेलेक्ट करना है, पता था उनको। क्या हुआ, अभी आपका सितंबर, अ, सितंबर क्या अक्टूबर चल रहा है, एग्जाम होने वाला है आपका, अक्टूबर चल रहा है, आपकी VACANCY DETAILS अभी तक नहीं निकाली। क्यों? किसी ने पूछा नहीं तो उन्होंने बताया नहीं। Next, just after the exam tier 1, हाँ, और रियलिटी है कि पेपर होते ही, पेपर आपका कभी भी हो, ये उसके तुरंत बाद इसको निकाल देंगे। सेकंड, और हाँ, अब बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिनको मेरी ये video फालतू लग रही होगी या फिर डिमोटिवेटिंग लग रही होगी, क्योंकि मैंने इस टाइप की वीडियोस पहले भी बनाई हैं, बताया है स्टूडेंट्स को बारे, इसके बारे में नॉलेज दी है। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स बोलते हैं कि thank you for telling me this, और बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसा बोलते हैं कि बिना वजह डिमोटिवेट कर रहा है, पागल बना रहा है, कुछ भी बोल रहा है। भाई ये रियलिटी है, आप मानो या ना मानो, बट ये रियलिटी है। और हाँ, जो, जो स्टूडेंट्स ऐसा बोल रहे थे वो जाके cross check कर सकते हो। आपका अभी अभी रिसेंटली एसएससी का नोटिफिकेशन रिलीज हुआ है, आप जाना, उसमें आपको VACANCY DETAILS का कहीं टेबल मिल जाए ना तो उसका स्क्रीनशॉट लेके मुझे इंस्टाग्राम, इंस्टाग्राम पे कहीं सेंड कर देना, ठीक है, जो ये बात बोलना चाह रहा होगा। तो बस मुझे इतना ही बताना था। इन दी एंड मैं ये नहीं कह रहा कि कुछ जाके करो या कुछ भी नहीं होगा, कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। वो जो ट्विटर पे अभी सी-, सीन हुआ था ना, वो इस वजह से हुआ था क्योंकि वो 3 करोड़ थे और 3 करोड़ में भी कुछ 7-8 हजार ट्वीट होते हैं, तब जाके वो चीज़ ट्रेंडिंग होती है। और जो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है SSC JE के, वो हाफ इंजीनियर्स हैं, मतलब हाफ इंजीनियर का मेरा मतलब है कि क्वांटिटी में कुछ 8-9 लाख होते हैं हर साल पास, और कुछ 2-3 साल के मिला के 16-17 लाख वो हो जाते हैं जो फॉर्म को फिल करते हैं, या 7-8 लाख फिल करते हैं, ठीक है। उन 7-8 लाख में से भी आधे इंटरनेट पर होंगे या नहीं होंगे, आधे अपनी प्रिपरेशन कर रहे होंगे, आधे सीरियसली नहीं कर रहे होंगे, तो कुछ करने का कुछ फायदा है नहीं। मैं किसी को, मैं आपसे सिंपल सी चीज बोलना चाहता हूं, अगर आपको जॉब चाहिए तो प्रिपरेशन करो और ऐसी करो कि सिर्फ वही कर रहे हो, ठीक है। अगर कर रहे हो तो सही से करो, वरना करो मत, टाइम पास करने की जरूरत नहीं है। प्रिपरेशन कर रहे हो तो करो, तमीज में करो, वरना मत करो।
किसी भी चीज की कोई जरूरत है, इंपॉर्टेंट बुक्स के बारे में मैंने एक वीडियो बनाई थी आपकी SSC JE की या फिर कोई भी जेई लेवल के एग्जाम्स की, ठीक है, तो उसका वीडियो का लिंक मैंने नीचे दे दिया है, वहां से उसको देख लेना। उसी के साथ एसएससी के अलावा कौन-कौन सा डिपार्टमेंट आपकी वैकेंसीज निकालता है इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, सिविल के लिए, और एक साल के अंदर आपकी कितनी वैकेंसीज आती हैं, उस सब के बारे में भी मैं आपकी वीडियो बनाने वाला हूं, वो भी आपकी बहुत जल्दी आ जाएगी। तो आपको ये पता चल जाएगा कि आपको एसएससी के अलावा और कहां-कहां पर फॉर्म फिल करने हैं, ठीक है। तो डरने की जरूरत नहीं है, प्रिपरेशन कर रहे हो करते रहो, सिलेक्शन हो जाएगा, जूनियर इंजीनियर बन जाओगे। एसएससी में ना सही किसी और डिपार्टमेंट में, आईओसीएल में, इसरो में बहुत वैकेंसी निकलती है, डीआरडीओ में आपका सेप्टेम्बर निकलता है हर साल, और आपका इसरो में टेक्निकल टेक्निकल भी इस तरीके के एग्जाम्स निकलते हैं, साइंटिफिक असिस्टेंट की पोस्ट्स आती हैं, तो you can do, बहुत वैकेंसीज हैं। बट दिक्कत की बात सिर्फ ये है कि कोचिंग जो प्रिपरेशन कराते हैं वो SSC JE की कराते हैं, जितने भी यूट्यूब पर चैनल्स हैं <clears throat> वो एक सेकेंड <clears throat> जितने भी यूट्यूब पर चैनल्स हैं वो सारे SSC JE की कराते हैं, कोई भी डेडिकेटेडली आपको किसी अदर एग्जाम्स की नहीं कराता। कोर्सेज सेल होते हैं, ठीक है, पेन ड्राइव कोर्स या अदर कोई कोर्स, वो किसके सेल होते हैं? SSC JE के। किसके नाम पे? मैकेनिकल के नाम पे। सीट कितनी है कोई बताता नहीं है। रियलिटी क्या है, पिछले पांच साल में टोटल आपने देखा ना तो इलेक्ट्रिकल की 500 वैकेंसीज हैं, मैं प्योर वाली बात कर रहा हूँ, मैं मिक्स वाली बात नहीं कर रहा, वो बिना वजह का उन्होंने दलिया खिचड़ी बनाई हुई है, उसका कोई सेंस बनता नहीं है कि इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल अगर तुम उन, उनको भी मिला लो ना तब भी दोनों की मिक्स करके 500 500 वैकेंसी है नहीं। हर साल कुछ 8 लाख इंजीनियर प्रोड्यूस होते हैं, आठ चालीस लाख हो गए, ठीक है। तो इन 40 लाख स्टूडेंट्स ने प्रिपरेशन करी कितनी सीट के लिए? 500 के लिए। 5 साल में 500 इंजीनियर्स, और इसमें से भी वो कभी कोई डॉक्यूमेंट में बाहर हो गया होगा, कोई किसी चीज में बाहर हो गया होगा। सीन क्या है क्या नहीं है वो सभी को पता है। बस चीज ये है कि आप उससे अवेयर हो या नहीं हो। मेरे को ये वीडियो जो बनानी थी वो आपको अवेयर करने के लिए बनानी थी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर कर देना। लाइक टारगेट हम इस पे 1000 रखते हैं, देखते हैं कि कब तक पूरे होते हैं, किस जमाने तक, कितनी सालों में, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर कर देना। चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना, रेड कलर का बटन होगा, उसी के साथ एक घंटा होगा, तो भाई घंटा जरूर दबा देना, क्योंकि घंटा बजाने से आशीर्वाद मिलता है भगवान जी का, और भगवान जी का आशीर्वाद आपको सिलेक्शन लेने के लिए, SSC JE क्रैक करने के लिए, IOCL, DRDO, other other exams crack करने के लिए काफी ज्यादा जरूरी है। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Till then bye bye, take care and all the best.